नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं सुजीत पांडे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सामान्य विज्ञान साइंस का टेस्ट पेपर है। हमारा चैनल किस लिए है? आप कहीं से भी पढ़ो, किसी भी किताब से पढ़ रहे हो, किसी भी कोचिंग संस्थान से पढ़ रहे हो, हमारे चैनल पर आओ, प्रैक्टिस सेट लगाओ। यहाँ पर आपको प्रैक्टिस सेट कम से कम तीन मिलते हैं, तीन सौ क्वेश्चन रोज मिलते हैं। टेस्ट करो, पढ़ाई कैसे चल रही है, क्योंकि आगे पाठ पीछे सपाट ना होते जाए, इसलिए आपको जो है टेस्ट करना अपने आप को बहुत जरूरी रहता है। करें स्टार्ट। साइंस देखो कैसी है आपकी। पहला क्वेश्चन देखो, एंटीबायोटिक क्या है? तो एंटीबायोटिक जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ये फफूंद और फफूंद जैसे जीवों के द्वारा तैयार की गई दवाएं। फफूंद और फफूंद जैसे जीवों के द्वारा तैयार की गई दवाएं, option number C right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा दाद का कारण होता है? तो दाद जो होता है वो राइट आंसर हो जाएगा, ये होता है फफूंदी के कारण। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी फफूंदी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दाद के लिए। निम्नलिखित में से किस प्रकार की दवाओं का उपयोग अपच के इलाज के लिए किया जाता है? तो अपच के लिए आपका एंटासिड दवाओं का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी एंटासिड प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। मलेरिया को डैश से प्राप्त दवा से ठीक किया जा सकता है। तो मलेरिया को सिनकोना वृक्ष से प्राप्त दवा से ठीक किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए सिनकोना वृक्ष राइट आंसर है। मलेरिया को किसके उपयोग द्वारा ठीक किया जा सकता है? तो अब यहाँ पर गोलियों के नाम दिए हैं, तो सिनकोना से आपका कुनेन जो बनता है, कुनेन, कुनेन से मलेरिया को ठीक किया जा सकता है। Option number D quinine right answer हो जाएगा। थ्रोम्बोसिस डैश की बीमारी है, तो थ्रोम्बोसिस ये रक्त से संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी रक्त संबंधी राइट आंसर हो जाएगा। निमोनिया की सूजन के कारण होता है, तो निमोनिया जो होता है फेफड़ों की सूजन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी फेफड़ों की सूजन के कारण निमोनिया हो जाता है। तपेदिक डैश की एक बीमारी है, तो तपेदिक जो है ये फेफड़े संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर ए तपेदिक फेफड़े संबंधित बीमारी है, राइट आंसर हो जाएगा। बीसीजी के टीके का इस्तेमाल सामान्यतः डैश की रोकथाम के लिए किया जाता है, तो बीसीजी का टीका जो लगता है राइट आंसर हो जाएगा तपेदिक। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तपेदिक के रोकथाम के लिए बीसीजी का टीका लगता है। मवेशियों में मुख और पैरों के रोग किसके कारण होते हैं? तो मवेशियों में मुख और पैरों के रोग ये विषाणु के कारण होते हैं। ऑप्शन नंबर सी विषाणु राइट आंसर है। घेंगा डैश की वजह से उत्पन्न होने वाली बीमारी है, तो घेंगा जो होती है आयोडीन की कमी के कारण उत्पन्न होने वाली बीमारी है। ऑप्शन नंबर बी आयोडीन की कमी के कारण। एलिसा निम्नलिखित में से क्या है? तो एलिसा जो है ये एड्स का पता लगाने के लिए एक जांच है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी एड्स का पता लगाने के लिए एलिसा परीक्षण किया जाता है।
ल्यूकोडर्मा डैश की बीमारी होती है, तो ल्यूकोडर्मा त्वचा से संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी त्वचा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ल्यूकोडर्मा के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक जल जनित रोग है? तो यहां पर जल जनित रोग, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है हैजा। हैजा एक जल जनित रोग है। ऑप्शन नंबर सी हैजा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोफोबिया किसके कारण होता है? तो हाइड्रोफोबिया ये रेबीज के विषाणु के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए रेबीज के कारण होता है हाइड्रोफोबिया। कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? तो कुत्ते के काटने से रेबीज हो जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी रेबीज राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा रोग मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है? तो मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है leukaemia. Option number A leukaemia प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? तो बच्चों के अंदर प्रोटीन की कमी से क्वार्शियोरक बीमारी हो जाती है। क्वार्शियोरक, क्वार्शियोरकर, ऑप्शन नंबर ए क्वार्शियोरकर बीमारी राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा एक संक्रामक रोग नहीं है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं संक्रामक रोग नहीं है बोला गया है, तो मधुमेह संक्रामक रोग नहीं है, बाकी हैजा, खसरा और मलेरिया संक्रामक रोग हैं। गाठिया एक बीमारी है जो डैश को प्रभावित करती है, तो गाठिया एक बीमारी है जो जोड़ों को प्रभावित करती है। ऑप्शन नंबर ए जोड़ों को राइट आंसर हो जाएगा। पीलिया डैश की एक बीमारी है, तो पीलिया ये यकृत से संबंधित बीमारी है। ऑप्शन नंबर डी यकृत से संबंधित बीमारी है पीलिया। डैश एक यौन संचारित जानलेवा बीमारी है, तो एड्स एक यौन संचारित जानलेवा बीमारी है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी एड्स प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एड्स का विषाणु शरीर में डैश को नष्ट कर देता है, तो एड्स का विषाणु शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को ही नष्ट कर देता है। Option number A right answer हो जाएगा। इनमें से कौन सी बीमारी सामान्यतः मच्छरों के द्वारा फैलती है? तो मच्छरों के द्वारा मलेरिया फैलती है। ऑप्शन नंबर ए मलेरिया फैलता है मच्छरों के द्वारा। इनमें से कौन सा विषाणु जनित रोग है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से खसरा एक विषाणु जनित रोग है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। इनमें से कौन सी बीमारी विषाणु जनित होती है? तो यहां पर आपको जो बीमारी दी गई है खसरा, अभी आपको बताया ऑप्शन नंबर यहां पर ए खसरा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी संक्रामक नहीं है? संक्रामक नहीं है तो गाठिया रोग ये संक्रामक नहीं है। ऑप्शन नंबर सी गाठिया रोग संक्रामक बीमारी नहीं है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट किसका उपचार करते हैं? तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट ये आंखों का उपचार करते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर डी आंखों का उपचार करते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। निम्नलिखित में से कौन सा रोग ट्रिपल एंटीजन द्वारा प्रतिरक्षित नहीं है? प्रतिरक्षित नहीं है तो देखिए डिप्थीरिया, पीलिया, छोटी माता ये प्रतिरक्षित है। आंत्रज्वर या टाइफाइड ये ट्रिपल एंटीजन के द्वारा प्रतिरक्षित नहीं है। काली खांसी को और क्या कहा जाता है? तो काली खांसी को और पंटुसिस भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए पंटुसिस काली खांसी को और कहा जाता है। राइबोफ्लेविन क्या है? तो राइबोफ्लेविन आपका ये विटामिन है। ऑप्शन नंबर सी विटामिन है riboflavin. Option number C right answer है।
विटामिन के प्राकृतिक रूप से किसमें पाए जाने वाले जीवाणु द्वारा निर्मित होता है? तो विटामिन के आंत में पाए जाने वाले जीवाणुओं द्वारा प्राकृतिक रूप से निर्मित होता है, ऑप्शन नंबर डी। पेलेग्रा या पेलाग्रा डैश की कमी के कारण होता है, तो पेलाग्रा रोग नियासिन की कमी के कारण होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी नियासिन राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत है? तो आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत है आपका यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं हरी सब्जियां, ऑप्शन नंबर ए हरी सब्जियां राइट आंसर है। सामान्य जुकाम के इलाज के लिए किस विटामिन का उपयोग किया जाता है? तो यदि हमारे शरीर में सामान्य जुकाम हो उसके लिए विटामिन सी का यूज किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर विटामिन सी राइट आंसर हो जाएगा। स्मृति में सुधार के लिए आयुर्वेद में किस पौधे का उपयोग किया जाता है? तो आयुर्वेद में स्मृति के लिए, मेमोरी के लिए ब्राह्मी का यूज किया जाता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी ब्राह्मी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा जानवर सामान्यतः छोटी गाड़ी खींचता है? तो सामान्यतः छोटी गाड़ी घोड़ा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी घोड़ा गाड़ी राइट आंसर हो जाएगा घोड़ा। निम्नलिखित में से कौन सा कुनैन का एक स्रोत है? तो कुनैन का एक स्रोत है सिनकोना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सिनकोना राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा घ्राण सूचक है? तो घ्राण सूचक इनमें से है आपका वनीला, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वनीला राइट आंसर हो जाएगा। सामान्यतः किस पेड़ की टहनी या डाल का उपयोग दांत साफ करने के लिए किया जाता है? तो सामान्यतः नीम के दातुन बनते हैं, ऑप्शन नंबर बी। बाकी तो आम के ही बनते हैं लेकिन मोस्टली नीम का बोला जाता है, दातुन सबसे अच्छा होता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किसमें खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो फाइबर प्रचुर मात्रा में सेब में होगा, ऑप्शन नंबर सी एप्पल या सेब राइट आंसर है। इनमें से कौन सा विकल्प ओमेगा थ्री वसा अम्लों का सबसे अच्छा स्रोत है? तो ओमेगा थ्री वसा अम्लों का सबसे अच्छा स्रोत है आपका sardine, option number B sardine right answer हो जाएगा। फोटोट्रोपिज्म का क्या अर्थ हो? तो फोटोट्रोपिज्म जो होता है ये पौधों की प्रकाश की दिशा में बढ़ना, पौधे प्रकाश की दिशा में मुड़ जाते हैं पेड़, ऑप्शन नंबर ए ये फोटोट्रोपिज्म कहलाता है। कौन सा जीव ऑक्सीजन के बिना जीवित रह सकता है? तो ऑक्सीजन के बिना अवायु जीवी, ऑप्शन नंबर यहां पर बी अवायु जीवी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पौधों में शर्करा का सामान्य प्रवाही रूप क्या है? तो पौधों में शर्करा का सामान्य प्रवाही रूप है आपका सुक्रोज, ऑप्शन नंबर यहां पर सी सुक्रोज राइट आंसर है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? तो हरी पत्तियों में क्लोरोफिल मौजूद होता है, ऑप्शन नंबर यहां पर डी क्लोरोफिल राइट आंसर है। डैश स्थितियों में वाष्पोत्सर्जन कम हो जाता है, तो वाष्पोत्सर्जन आपका उच्च आर्द्रता में कम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी उच्च आर्द्रता राइट आंसर हो जाएगा। वन द्वारा वातावरण में नमी को बनाते हैं, तो वन जो है वाष्पोत्सर्जन के द्वारा जो नमी बनती है वन वाष्पोत्सर्जन के द्वारा वातावरण में नमी बनाते हैं। पौधे की पत्तियों में मौजूद रंध्रों के माध्यम से होने वाली जल हानि को क्या कहा जाता है? तो पौधे की पत्तियों में रंध्र होते हैं छोटे छोटे, उसमें से वाष्पोत्सर्जन के कारण जल की हानि होती है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी वाष्पोत्सर्जन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अपने जीवन काल में केवल एक ही बार फूल और फल देता है? तो केवल एक ही बार फूल और फल केला देगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, केला राइट आंसर हो जाएगा। केले का खाने योग्य हिस्सा क्या कहलाता है? तो केले केले का खाने योग्य हिस्सा अंतः फल भित्ति और मध्य फल भित्ति। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी राइट आंसर हो जाएगा, अंतः फल भित्ति, मध्य फल भित्ति। निम्नलिखित में से कौन सा एक फलीदार पौधा है? यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से मटर एक फलीदार पौधा है। ऑप्शन नंबर डी मटर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा बहुबीजीय फल नहीं है? तो बहुबीजीय फल नहीं है, लीची आपका बहुबीजीय फल नहीं है। ऑप्शन नंबर सी लीची, ये बहुबीजीय फल नहीं है। पुष्प में स्त्री केसर के शीर्ष भाग को क्या कहा जाता है? तो स्त्री केसर के शीर्ष भाग को वर्तिकाग्र या स्टिग्मा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी वर्तिकाग्र या स्टिग्मा राइट आंसर है। ए ऐसे कवक जो अपने भोज के लिए विशेषकर कीड़ों पर निर्भर करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो कवक जो कीड़ों पर निर्भर करते हैं उनको एंटोमोपैथोजेनिक, एंटोमोपैथोजेनिक कहा जाता है। तो option number D entomopathogenic right answer हो जाएगा। मशरूम एक क्या है? तो मशरूम एक आपका कवक है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी मशरूम एक कवक है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एसेरिकिया कोलाई में क्या पाया जाता है? तो एसेरिकिया कोलाई ये कहाँ पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका मनुष्य की आंतों में। एसेरिकिया कोलाई मनुष्य की आंतों में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए मनुष्य की आंत राइट आंसर है। यदि किसी जीवाणु में केवल एक सिरे पर फ्लेजेला होता है तो इसे क्या कहा जाता है? केवल एक सिरे पर यदि फ्लेजेला होगा तो इसको मोनोट्राइकस कहा जाएगा। Option number B monotrichous right answer हो जाएगा। बैसिली ऐसे जीवाणु हैं जो डैश होते हैं, तो बैसिली जीवाणु होते हैं आपकी छड़नुमा, जैसे लैक्टोबेसिलस जो कि दही बनाने में मदद करता है। दही में क्या होता है, कौन सा जीवाणु? लैक्टोबेसिलस, तो वो भी छड़ छड़नुमा होता है। अमीबियासिस के कारण क्या होता है? तो अमीबियासिस के कारण आपका पेचिस होता है। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी पेचिस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अमीबियासिस के कारण। सूखा रोग निम्न में से किसे प्रभावित करता है? तो सूखा रोग कंकाल तंत्र को, स्केलेटन तंत्र को प्रभावित करेगा। ऑप्शन नंबर सी कंकाल तंत्र राइट आंसर है। घावों से निकलने वाले सफेद द्रव को क्या कहा जाता है? तो घावों से निकलने वाले सफेद द्रव को मवाद कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी मवाद राइट आंसर हो जाएगा। पोलियोमाइलाइटिस डैश की वजह से होता है, तो पोलियोमाइलाइटिस ये आपका विषाणु संबंधी रोग है। ऑप्शन नंबर ए विषाणु प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कौन से जीव संक्रामक रोगों के कारण हो, कौन से जीव जो है संक्रामक रोगों के कारण होते हैं? तो संक्रामक जो, जो रोग होते हैं हमें वो होते हैं विषाणु के कारण। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी विषाणु के कारण संक्रामक रोग होता है। Option number C right answer होता है। इंसुलिन द्वारा किस बीमारी का उपचार किया जाता है? तो इंसुलिन के द्वारा राइट आंसर हो जाएगा मधुमेह। मधुमेह बीमारी का उपयोग उपचार किया जाता है। शुगर हो जाती है, शुगर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है।
लैंगरहेंस के आइलेट्स किस मानव अंग में पाए जाते हैं? तो लैंगरहेंस के आइलेट्स ये अग्नाशय में पाए जाते हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी अग्नाशय प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा हार्मोन मानव रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है? तो मानव रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है insulin. Option number B insulin right answer हो जाएगा। कौन सी ग्रंथि केवल यौवन तक सक्रिय रहती है? तो केवल यौवन तक आपकी थाइमस ग्रंथि सक्रिय रहती है। ऑप्शन नंबर बी थाइमस ग्रंथि केवल यौवन तक सक्रिय रहती है। डैश आमाशय रस में पाए जाने वाला एंजाइम है। तो आमाशय रस में पाए जाने वाला एंजाइम है आपका पेप्सिन। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी पेप्सिन राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। पेप्सिन डैश में स्रावित होने वाला एंजाइम है। तो पेप्सिन आमाशय में स्रावित होने वाला एंजाइम है। आरआरबी जेई 2019 का ये क्वेश्चन है। मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है मस्तिष्क के तले पर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी मस्तिष्क का तला राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। हमारे शरीर की सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथियों में से एक पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर स्थित है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि खोपड़ी के अंदर होती है, मस्तिष्क के तले में खोपड़ी के अंदर। Option number C right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन बच्चे के जन्म के बाद दूध बनाने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है? तो बच्चे के जन्म के बाद दूध बनाने की प्रक्रिया को उत्तेजित करता है प्रोलैक्टिन हार्मोन। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रोलैक्टिन हार्मोन राइट आंसर है। आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो आपातकालीन स्थिति के दौरान एड्रीनलिन हार्मोन उत्सर्जित होता है। Option number B adrenaline hormone right answer है। अस्थि मज्जा में मौजूद कौन सा हार्मोन आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है? तो आरबीसी उत्पादन को एरिथ्रोपोइटिन जो है बढ़ावा देता है। एरिथ्रोपोइटिन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। डैश में हार्मोन सामान्यतः अनुपस्थित होते हैं, तो जीवाणुओं में हार्मोन सामान्यतः अनुपस्थित होते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, जीवाणुओं में हार्मोन अनुपस्थित होते हैं। यकृत द्वारा स्रावित पित्त में मदद करता है, तो यकृत द्वारा स्रावित पित्त ये आपका पाचन में मदद करेगा। जो पित्त निकलता है यकृत के द्वारा ये पाचन क्रिया में मदद करता है। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रजनन कोशिका है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से आपकी युग्मक एक प्रजनन कोशिका है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए युग्मक राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। मादा प्रजनन कोशिका का नाम क्या है? तो मादा प्रजनन कोशिका का नाम है आपका अंडा। ऑप्शन नंबर यहां पर ए अंडा प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मादा प्रजनन कोशिका। परखनली शिशु टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होता है? तो टेस्ट ट्यूब बेबी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ये यहां पर ऑप्शन नंबर डी। डिंब का निषेचन परखनली में होता है लेकिन यह गर्भाशय में विकसित होता है। डिंब जो होता है उसका निषेचन परखनली में होगा और वो फिर उसको गर्भाशय में जो है विकसित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर टेस्ट ट्यूब बेबी के लिए राइट आंसर है। कौन सा विटामिन शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? तो कैल्शियम के अवशोषण को विटामिन डी बढ़ाता है शरीर में, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका D, option number B vitamin D right answer हो जाएगा।
रतौंधी रोग डैश की कमी कारण होता है, तो रतौंधी रोग विटामिन ए की कमी कारण हो जाएगा। Option number A vitamin A right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी ज्यादातर विटामिन सी की कमी से होती है? तो विटामिन सी की कमी से आपकी स्कर्वी रोग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए स्कर्वी रोग राइट आंसर है विटामिन सी की कमी से। स्कर्वी रोग जिसके लक्षणों में मसूड़ों से खून आना शामिल है, उसे आहार में क्या शामिल करके रोका जा सकता है? तो आहार में आप खट्टे फल खाओ, क्योंकि खट्टे फल में क्या होता है? विटामिन सी, नींबू, संतरा, आंवला, ये सब खाएंगे तो स्कर्वी रोग से बचा जा सकता है। खट्टे फलों को एक समृद्ध स्रोत माना जाता है, अभी मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी खाली है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में आप क्या कर लोगे? ऑप्शन नंबर डी में आपको करना है, तो यहाँ पर विटामिन डी मैंने कर दिया है टाइप, देखिए लास्ट में ऑप्शन नंबर डी में विटामिन सी, यहाँ पर माफ कीजिएगा विटामिन डी बोल दिया, विटामिन सी राइट आंसर हो जाएगा खट्टे फलों के लिए, याद रखना ऑप्शन नंबर डी। स्कर्वी की डैश की कमी कारण होता है, आप सभी को पता है विटामिन सी की कमी कारण होता है। ऑप्शन स्कर्वी रोग के देखो चार क्वेश्चन आ गए अभी भी, और ये रेलवे में आए हुए क्वेश्चन है। डैश की कमी से स्कर्वी रोग होता है, फिर से आ गया विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होगा, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन वसा में विलय नहीं है? ये क्वेश्चन अलग है, वसा में विलय विटामिन नहीं है पूछा गया है, राइट आंसर हो जाएगा वसा में आपका कौन सा विटामिन नहीं घुलेगा, तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए option number D, vitamin C वसा में विलय नहीं होता, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। विटामिन के डैश की कमी, विटामिन के की कमी से क्या हो जाएगा? तो विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का जमने में समस्या आएगी, ऑप्शन नंबर ए रक्त का थक्का जमने में समस्या आएगी विटामिन के की कमी से। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन मानवों में रक्त के थक्के जमने की सामान्य प्रतिक्रिया को जो है हेल्प करता है, मदद करता है? तो विटामिन के मदद करता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, विटामिन के प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विटामिन बी वन को क्या कहा जाता है? तो विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए थायमीन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा विटामिन बी वन के लिए। विटामिन सी को क्या कहा जाता है? तो विटामिन सी को कहा जाता है एस्कॉर्बिक एसिड, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी एस्कॉर्बिक एसिड प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा विटामिन सी के लिए। विटामिन के का मुख्य कार्य क्या है? तो विटामिन के का मुख्य कार्य होता है खून को जमने में सहायता देना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, ऑप्शन नंबर बी खून को जमने में सहायता देना राइट आंसर। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है किस विटामिन को, को किस विटामिन में कोबाल्ट नामक खनिज पाया जाता है? इनमें से किस विटामिन में कोबाल्ट नामक खनिज पाया जाता है? इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर कर दीजिएगा। जीके के भी वीडियो हैं, साइंस के भी हैं, बहुत सारे अलग अलग वीडियो हैं, चैनल पर जाइए चेकआउट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।